सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Study City GK को और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम करने वाले हैं भारत के बांध। इंपॉर्टेंट बांध लिए हैं सारे के सारे जो पेपर में रिपीट होने वाले बांध हैं, और Trick se भी करेंगे हम, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों। करते हैं शुरू वीडियो को। देखो पहला क्वेश्चन है, अलमाटी बांध किस नदी पर स्थित है? तो देखो किस प्रकार से इसको हम याद कर सकें। तो यहाँ से आप एक वर्ड देखो, माटी, ठीक है, माटी। तो अब हमको ये पता लग जाएगा कि ये किस नदी पर है और किस राज्य में है। कैसे देखो, माटी, माटी कृष्ण जी, ठीक है, कृष्ण जी छोटे थे तो माटी खाते थे, तो ये हो जाएगा कृष्णा नदी, ठीक है। और छोटे थे तो क्या करते थे, नाटक भी करते थे, तो कर्नाटक, ठीक है। ऐसे करके हम इसको याद कर लेंगे। चलते हैं आगे। आगे है नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो ये भी कृष्णा नदी पर स्थित है, ठीक है, और ये आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। आपको पता होगा कृष्ण और अर्जुन का तो एक प्रकार से क्या रिश्ता है। कृष्ण जी ने उनको उपदेश दिया था, ठीक है, और क्या उपदेश दिया था? उपदेश देने के बाद अर्जुन ने बाण चला चला के सभी को अंधे कर दिया था एक प्रकार से। ऐसे करके हम इसको याद कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। आगे है श्री सेलम बांध किस नदी पर बना है? अब देखो यहाँ से वर्ड पकड़ो श्री, और श्री किसके आगे लगेगा? श्री कृष्णा, ठीक है, श्री कृष्ण जी के आगे लगेगा। और ये भी कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश के अंदर है। और आप ऐसे कर लो श्री सेलम, सेलम को सेल, सेल मतलब किसको सेल कहते हैं? जैसे आगन्य सेल, और ये जो सेल्स है मतलब एक पत्थर को एक प्रकार से, और पत्थर को कह रहे हैं तो पत्थर वगैरह लगने से कोई भी व्यक्ति अंधा हो सकता है। ऐसे करके हम थोड़ा सा इसको रिलेट करके याद कर लेंगे, ठीक है। आसान है, ज़्यादा कुछ नहीं है। उकाई बांध किस नदी पर बना हुआ है? उकाई बांध किस नदी पर बना हुआ है? ये बना हुआ है ताप्ती नदी पर, और कहाँ पर है? गुजरात में। अब देखो उकाई, उकाई एक प्रकार से इरिटेट होना, परेशान होना समझो। देखो रात को, गुजरात मतलब रात, रात को अगर आपका शरीर तप रहा है तो उकाई लोगे आप, सो नहीं पाओगे, ठीक है। ऐसे करके हम इसको याद कर लेंगे। भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो किस नदी पर बना हुआ है भाखड़ा नांगल बांध? ये बना हुआ है सतलज नदी पर, ठीक है, सतलज नदी पर। और ये कहाँ पर है? हिमाचल और पंजाब की सीमा पर है, ठीक है।
आगे है बगलीहार बांध किस नदी पर बना हुआ है? ये बना हुआ है चिनाब नदी पर और ये है जम्मू एंड कश्मीर में। देखो कैसे याद करेंगे इसको बगलीहार, इसमें वर्ड पकड़ेंगे हार, ठीक है, बगली हार, हार मतलब हारना। क्या होगा यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर में ये है, आप कैसे करोगे इसको, ऐसे रिलेट करो। जम्मू एंड कश्मीर में आपको पता है चुनाव जीतना बड़ा ही मुश्किल है, ठीक है, क्योंकि वहाँ की जनता आपको पता ही किस प्रकार की है। तो जम्मू एंड कश्मीर में क्या है, चुनाव मतलब चुनाव, इसको चुनाव पढ़ लेंगे, चुनाव ज़्यादातर वहाँ की पार्टियाँ चुनाव हार जाती है, ठीक है, ऐसे करके आप याद कर लोगे। आगे है उरी हाइड्रोलिक बांध किस नदी पर स्थित है? ये है झेलम नदी पर, और कहाँ पर है? जम्मू एंड कश्मीर में। तो उरी के बारे में तो सभी को पता है कहाँ पर है उरी, उरी कहाँ पर है सभी को पता है। उरी जो हमला हुआ था वहाँ पर, जो हादसा हुआ था उरी में, वो उस सभी को मालूम है कहाँ पर है, जम्मू एंड कश्मीर के पास में है, ठीक है। और झेलम को कैसे याद करोगे? देखो उरी में हमारे जवानों ने, ठीक है, हमारे जवानों ने क्या किया था, जो आतंकवादी थे उनकी गोले बारूद को झेला था, ठीक है, ऐसे करके याद कर लो, ठीक है। आगे है चांडिल बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो चांडिल बांध को किस प्रकार से याद करो, चांडिल मतलब इसको आप चंडाल पढ़ लो, चंडाल, आपने चंडाल मूवी देखी होगी, ठीक है, उसमें क्या था, चंडाल एक प्रकार को किस चीज़ को बोला जाता है, बालों को बोला जाता है, ठीक है, बालों को बोला जाता है। तो उससे क्या होता है, या फिर उस मूवी में देखोगे तो उसमें जो हीरो होता है उसके बाल बड़े-बड़े होते हैं और बाल क्या हुए, सुनहरे, सुनहरे बाल, तो स्वर्ण रेखा नदी पर, ठीक है। चांडिल कहाँ पर है? स्वर्ण रेखा नदी पर है और ये झारखंड में है। कैसे? देखो बाल जब आप धोओगे तो वो झरेंगे, ठीक है, सुनहरे बाल झरेंगे, झरते हुए सुनहरे लगेंगे, तो सोने का हो गया स्वर्ण रेखा और ये हो गए चांडिल, ठीक है दोस्तों, ऐसे करके आप याद कर सकते हो। इडुक्की बांध किस नदी पर बना हुआ है, इसको कैसे याद करेंगे? ये बना हुआ है पेरियार, ठीक है, पेरियार नदी पर। ये कहाँ पर है? केरल में। सभी को पता है पेरियार नदी कहाँ पर है, केरल में है। इडुक्की बांध भी केरल में ही है। कैसे याद करो, केरल को पढ़ लो केवल, ठीक है, केवल पढ़ लो, तो केवल से क्या होता है, केवल, और इसमें थोड़ा रिलेट कर लो आप यार। इडुक्की मतलब डुबकी, एक प्रकार से जब आप डुबकी लगा रहे हो पानी के अंदर तो केवल यारों के साथ ही डुबकी लगाएंगे, ठीक है, ऐसे करके आप इसको याद कर लो।
आगे है गांधी सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो गांधी सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है? ये बना हुआ है चंबल नदी पर। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में है। कैसे याद करोगे? गांधी जी, ठीक है, गांधी जी को कैसे याद करोगे? गांधी जी इतने नरम हृदय के, इतने शांत स्वभाव के थे कि वो चंबल को पढ़ लो चप्पल, चप्पल पहन के मध्य, लोगों के मध्य, ठीक है, मध्य को क्या पढ़ लेंगे, लोगों के मध्य जाते थे। तो ऐसा नहीं था, देखो उनको बहुत बड़ा दर्जा दे रखा था एक प्रकार से, और सभी जानते हैं, लेकिन वो इतने शांत स्वभाव के थे कि वो लोगों के मध्य भी क्या चप्पल पहन के जाते थे, ठीक है, चप्पल पहन के जाते थे। आगे है कोयना बांध किस नदी पर बना हुआ है? कोयना, कोयना नदी पे ही बना हुआ है, ठीक है, और कोयना कहाँ पर है? महाराष्ट्र के अंदर, ठीक है दोस्तों। आगे है निजाम सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो निजाम में पढ़ लोगे आप जाम, ठीक है, जाम। तो जाम से क्या है, अब ये जाम कौन सा जाम समझ रहे हो आप? ट्रैफिक, सड़क वाला जाम समझो एक प्रकार से। क्या होता है जाम के अंदर, ठीक है, जाम में लोग कब फंस गए थे? जब वहाँ पे नदी का नाम है मंजीरा, मंजजीरा नदी, ठीक है, मंजीरा नदी, इसको क्या पढ़ोगे? मंजीरा पढ़ लो। मंजीरा बजाते हैं तो लोग गाना वगैरह गाते हैं, तो मंजीरा भी बजाते हैं, तो तेलंगाना को गाना, इसमें गाना रिलेट कर लो, गाना, ठीक है, गाना बजाना कर रहे थे रोड के ऊपर, मंजीरा बज रहा था और गाना गा रहे थे, और वहाँ पर क्या लग गया था? जाम लग गया था। ऐसे करके आप याद कर सकते हो। आगे है हीराकुंड बांध किस नदी पर बना हुआ है? ठीक है, सभी को पता है हीराकुंड बांध बहुत ज़्यादा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और सबसे लंबा बांध है ये हीराकुंड बांध। अब हीराकुंड बांध को कैसे याद करोगे? देखो हीरा, हीरा पाया जाता है, किस में पाया जाता है हीरा? ये पाया जाता है महानदी। तो महानदी मतलब जिस नदी में हीरा पाया जाता है वो नदी तो महान ही होगी ना, ऐसे करके आप याद कर लो। अब ये कहाँ पर है? उड़ीसा में। अब आपके पास हीरे हो जाएंगे तो क्या करोगे आप? उड़ने लग जाएगा। कोई भी व्यक्ति है, हीरे होंगे तो उड़ने लग जाएगा, ठीक है, ऐसे अमीर लोग होते हैं, ठीक है, इस प्रकार से। अगला है इंद्रावती बांध किस नदी पर बना हुआ है? इंद्रावती बांध बना हुआ है इंद्रावती नदी पे ही, ठीक है दोस्तों, और ये कहाँ पर है? उड़ीसा में। आगे है बेगी बांध किस नदी पर बना हुआ है? बेगी बांध बना हुआ है बेगी नदी पे, ठीक है, आसान है, याद हो जाएगा। और ये कहाँ पर है? तमिलनाडु में, ठीक है, तमिलनाडु में है। बेगी को आप पढ़ लो बागी। अब क्या होगा, कोई व्यक्ति बागी होगा वो थोड़ी ना किसी को मिलेगा। बागी मतलब एक प्रकार से बागी हो जाना, एक प्रकार से उसका मिलना असंभव होता है, इस प्रकार से आप ऐसे करके याद कर लो।
अगला, मेटूर बांध किस नदी पर बना हुआ है? ये बंदा बना हुआ है कावेरी नदी पे, ठीक है, कावेरी नदी पे तमिलनाडु में। अब क्या करोगे आप, किस प्रकार से याद कर सकते हो इसको? मेटूर को पढ़ लो मटर, ठीक है, और कावेरी, कावेरी एक लड़की थी जो एक लड़की अपनी दोस्त के घर गई, तो उसके घर गई मिलने के लिए, मिलना तमिलनाडु में मिलना छुपा हुआ है, तो मिलने गई तो वो उसकी जो दोस्त थी वो क्या कर रही थी, मटर छील रही थी, ठीक है। कावेरी नाम की जो लड़की थी वो अपनी दोस्त से मिलने गई थी, तो जो दूसरी जो दोस्त थी उसकी वो क्या कर रही थी, मटर छील रही थी, ठीक है दोस्तों, ऐसे करके याद कर लोगे आप। टिहरी बांध किस नदी पर बना हुआ है? टिहरी से आप क्या करोगे, हरि, हरि कृष्ण भगवान को कहते हैं, तो हरि कहाँ पर, भागीरथी नदी पर है, ठीक है। इसको रथी को रथ, देखा यहाँ पर आपने, रथ पढ़ लो इसको। अब हरि जो है, भगवान कृष्ण जो है वो रथ में सवार रहते हैं, ठीक है, रथ में सवार रहते थे। और क्या हुआ, जरूरी थोड़ी है वो हमेशा रथ में सवार होंगे, तो वो उत्तर के खंड पे भी तो चलेंगे, तो उत्तराखंड में, ठीक है, ऐसे करके हम याद कर लेंगे। आगे है धौली गंगा बांध किस नदी पर बना हुआ है? ये तो बड़ा आसान है, धौली गंगा नदी पर ही बना हुआ है। और कहाँ पर है धौली गंगा? उत्तराखंड के अंदर, ठीक है दोस्तों। आगे है सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बना हुआ है? सरदार सरोवर इंपॉर्टेंट है, याद कैसे करना है। देखो जो सरदार, सरदार मतलब पंजाबी लोग जो होते हैं उनका स्वभाव जो है ना बड़ा ही नरम होता है, तो नर्मदा, ठीक है, ये नर्मदा नदी पे बना हुआ है। तो ये है गुजरात। अब गुजरात को कैसे भी पढ़ लो आप, या तो आप ऐसे पढ़ लो कि उनके साथ गुजारा मतलब समय गुजारा, गुजरात को गुजारा पढ़ लेंगे, गुजारा, या फिर रात गुजारी पंजाबियों के साथ, तो हमें पता चला कि बड़े ही नरम दिल के होते हैं ये तो, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, नर्मदा हो जाएगा। और गुजारा या गुजारे, रात जो गुजारी हमने उनके साथ में संग में, तो हमें पता चला कि पंजाबी तो बड़े ही नरम दिल के होते हैं, ठीक है। आगे है बाण सागर परियोजना किस नदी पर बनी हुई है? तो बाण सागर परियोजना बनी हुई है सोन नदी पर, ठीक है। कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। अब कैसे इसको याद करोगे, देखो जैसे पहले युद्ध होते थे, ठीक है, देवताओं के बीच में, ठीक है, राक्षसों के बीच में तो युद्ध होते थे, वहाँ पर क्या होता था, बाण, बाण किसका बना हुआ था, सोने का बने हुए बाण होते थे, ठीक है। और युद्ध मध्य में होता था ना एक दूसरे के, तो मध्य में युद्ध होता था तो किस प्रकार के बाण चलते थे, सोने के बाण चलते थे उस समय, ठीक है। आगे है जहा जवाहर सागर बांध किस नदी पर बनी हुई है? तो दोस्तों देखो आपने पढ़ा था पीछे गांधी सागर, ठीक है, गांधी सागर बन पढ़ा था, कहाँ पर था, चंबल। तो ये भी दोस्तों चंबल में गांधी जी और जवाहर, जवाहर जी, ठीक है, जवाहरलाल जी। तो इस प्रकार से आप दोनों को रिलेट कर सकते हो, ठीक है।
तो दोनों का ही कहाँ पर है? चंबल, लेकिन स्थान अलग अलग है। अब गांधी जी थे वो तो लोगों के मध्य चप्पल पहन के चले जाते थे, पहन के चले जाते थे। तो यहाँ से भी आप उसको इसी प्रकार से रिलेट कर लो, जो जवाहर जी थे वो चप्पल पहन के, चंबल को चप्पल पहन के कहाँ गए थे? वो राजस्थान गए थे। क्या करने गए थे? वो गए थे पंचायती राज शुरू करने। दोस्तों ऐसे करके आप याद कर लो, पंचायती राज सबसे पहले आपको पता कहाँ पर शुरू हुआ था? राजस्थान में शुरू हुआ था। ठीक है दोस्तों, चलते हैं आगे। आगे है पोंग बांध या महाराणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो दोस्तों इसको कैसे याद करोगे? ये हो जाएगा, देखो यहाँ पर देखो महाराणा प्रताप, महाराणा प्रताप सभी को पता है कौन थे। तो क्या हुआ, एक बार महाराणा प्रताप जी जा रहे थे तो उनको क्या लगी? प्यास लगी। व्यास को क्या पढ़ लोगे? प्यास। ठीक है, व्यास को क्या पढ़ लोगे? प्यास लगी। तो वो किस तरफ चल गए? हिम की तरफ चले गए, क्योंकि पानी दूर दूर तक दिख नहीं रहा था, पहाड़ थे बर्फ के, जिसको हिम भी बोला जाता है, तो वो हिम की तरफ चल दिए। क्या? पानी पीने के लिए, प्यास लग रही थी। ठीक है, इस प्रकार से आप याद कर सकते हो इसको। आगे है थीन बांध, रणजीत सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो दोनों इसी के नाम है, इंपॉर्टेंट है। कैसे याद करोगे? देखो र से रणजीत और र से रवि, ठीक है, और कहाँ पर है? पंजाब में। इसको और भी अलग तरीके से आप कैसे याद कर सकते हो? देखो रवि, रवि ने पंजा लड़ाया तो क्या हो गई उसकी? जीत हो गई। रवि ने पंजा लड़ाया तो उसकी क्या हो गई? जीत हो गई। रवि ने पंजा लगाया, लड़ाया तो सभी को थिन थिन कर दिया, छिन थिन कर दिया। ठीक है, ऐसे करके आप याद कर सकते हो इसको। आगे है नारायणपुर बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो यहाँ से भी आप एक वर्ड पकड़ोगे नारायण, और नारायण कौन थे? फिर से वही बात आती है, किसको कहा जाता था? कृष्ण जी को कहा जाता था। कहाँ पर है? कर्नाटक में। ठीक है, ये ध्यान रखना है। ठीक है दोस्तों, आगे है फरफक्का बांध किस नदी पर बना हुआ है? फरफक्का बांध बना हुआ है गंगा नदी पर। ठीक है दोस्तों, और ये कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में। ठीक है, पश्चिम बंगाल में। ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो यहीं तक थी। आई होप कि आपको समझ में आए होंगे क्वेश्चन। अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट है तो वीडियो को एक दो बार फिर से देखिएगा, पूरा देखिएगा वीडियो को, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। आई होप कि आपको सारे क्वेश्चन याद हो गए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।